और अब एक खास बात आरजी रमजाजर के दर्शकों से निवेधन है ताबर तोड बेबाक वा बेजीज़क खबर देखने वा जानने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें लाल कलर का बटन सब्सक्राइब बटन है उसे दबाते ही बैल आइकन आ जाएगा उसे क्लिक अब जाजर और मैं हूँ पुखराज सिंग चैनल की बड़ी खबरों की आज बात करते हैं तो आज की सबसे पहली बड़ी खबर है चोटी उम्र में स्टार बना सहदेव बातसा से लेकर सी एम तक हुए फैन भूपेस को सुनाये आपना हिट सॉंग बगेल बोले बचपन का प्यार चत्रिसगर रायपूर में इस वक्त दो ही बाते चर्चा में हैं पहला व्रिहस्पत सिंग और टीयर सिदेव का सियासी मुद्दा और दूसरा बचपन का प्यार गाने वाले सहदेव सहदेव चोटी सी उम्र में ही स्टार बन गये हैं सिंगर बातसा से लेकर सी एम भ रहने वाले बालक सहदेव दिर्दों ने अपने स्कूल में दो साल पहले गाया था वीडियो वैरल होने के बार यह बॉलीवूड रैपर बातसा तक पहुंचा इससे बातसा बेहत प्रभावित हुए उन्होंने सहदेव को चंडिगर बुला लिया जहां बातसा ने उनके सा जने मेरे जने मन बस्तन का प्यार मेरा भूल नहीं जनर है रच्सा मेरा प्यार है जान तुझी किया है बस्तन का प्यार मेरा भूल नहीं जनर है और आज की दूसरी बड़ी खबर की बात करते हैं प्रदेश में दो-तीन दिनों तक लगातार हो सकती है बारिश मौसव विभाग ने जारी किया अलर्ड रैपूर शत्यसगड़ के कई लाकों में मुसलाधर बारिश का दौर जारी है वही मौसव विभाग ने आज प्रदेश में भारी बारिश को लेकर अलर्ड जारी किया है उत्तर और मध्य शत्यसगड़ में बारिश का सबसे जादा असर रहेगा बतारे की राजधानी रैपूर समित बिलासपूर पेंदरा रोड दुर्ग राजनान गाओं कवरधा में लगातार बारिश हो रही है जिसके चलते नदी नाले उपान पर हैं वही प्रदेश में सबसे अरीक बारिश सिम्दो और बस्तर में 40-40 मिलिमीटर दर्ज की गई बतारे की धमकी देकर 20 लात रुपे वसूलने का था आरोफ। दुर्ग के निलंबित IPS जीपी सिंग के खिलाप दुर्ग में FIR दर्ज हुआ है निलंबित ADG, जीपी सिंग और उनके सहयोग्यों पर दुर्ग पुलिस ने धारा 38, 506, 34 की धाराओं के तहत अपराद दर्ज किया है जीपी सिंग और उनके साथियों पर आरोफ है कि उन्होंने एक व्यवसाई को फरजी तरीके से केस में फसाने की धमकी देकर 20 लात रुपे वसूले इस FIR में उलेखित है कि उद्यमी का लेंदेन का विवाद था साजेदार ने पैसा दबा दिये तब रेंज आईजी जीपी सिंग थे कथित तोर पर जीपी सिंग की साजेदारी थी जिसकी वजह से उसे पैसे तो नहीं मिले बगर फरजी केस में फसा दिया गया इस दोरान उद्यमी की पत्नी और परिजनों से केस कमजोर करने के एवज में एक करोल रुपे की डिमांड की गई और 20 लाख रुपे एडवांस के तौर पर वसूले गए वहीं आज की चौती बड़ी खबर की बात करते हैं बंगला याड में गरीब भीकारियों की तंबू तोड रेलवे के अधिकारियों ने किया आग के हवाले खबरे बिलासपूर जिलेगा जहां रेलवे स्टेशन के बंगला याड के पास रेल के अधिकारियों के द्वारा बंगला याड में आठ से दस परिवार जो भीक मांग कर अपने छोटे-छोटे बच्चों के सान तंबू डाल कर रह रहे थे जिसे आज रेलवे दौरा उनके तंबू को तोड़ कर आग के हवाले कर दिया गया और जब चुनाओ जीत जाते हैं तो गरीबों के तरफ पलट कर भी नहीं देखते अजादी को 73 साल से जादा होने को है देश में क्या कोई ऐसा सरकार आया जो भीक मांगने वाले गरीबों के हिट के लिए काम किया हो सत्य ये है कि ऐसा कोई सरकार नहीं है जो इनके हिट के लिए काम करे सरकार ने अगर इनके लिए काम किया होता तो आज ये लोग ऐसी सिती में नहीं होते और आज ये लोग भी कंदे से कंदा मिला कर सबके साथ खड़े होते वो भी रेलवीज का जैमीन था वहाँ भी हम लोगों को हटा दिया गया खपरवाला थोड़ा मिट्टी का माकान था सब हट गया और आज की पांची बड़ी खबर की बात करते हैं खेत मताई करते समय ट्रैक्टर पलटने से चालक की हुई मौत खपरे महासमून जिले का तेनी कुना थानक शेतर के ग्राम बुंदीली में खेत मताई करते समय ट्रैक्टर पलट गया और चालक की मौत हो गई सूचना पर पुलिस ने मर्ग कायम कर लिया है बुंदीली चौकी प्रभारी मनुरत जोशी ने बताया कि गाउं का नाथुदास मानिकपुरी पिता वैसाखो 45 वर्ष खेत में मताई करने निर्मल दास मानिकपुरी के खेत गया हुआ था दोपहर तेड़ बजे मताई करते समय ट्रैक्टर अनियंतरित होकर पलट गया जिससे चालक नाथुदास दब गया और उसकी घटना इस्थल पर ही मौत हो गई और आज की छटवी बड़ी खबर की बात करते हैं टिकट काउंटर पर बैटने वाली महिला करमचारियों की भाली लापरवाही हुई उजागर चलती ट्रेन में हुआ विवाद खबर बिलासपुर जिलेका जहां 22 जुलाई को राज 10 बजे जांगिर चापा के भागिरत विश्वकर्मा नामक व्यक्ती ने गितांजली एक्सप्रेस से कल्याण जाने के लिए टिकट काउंटर नमबर 3 से करंट रिजरुशन कराया था जो बर्थ टिकट पर था उस पर बैट करवे नाधपूर तक पहुँच भी गए लेकिन नाधपूर पहुँचने पर उसी बर्थ पर दूसरा यातरी भी पहुचा और फिर विवाद होने लगा तो मामले में टीटी ने दखल दी और दोनों की टिकट जांच की तो नाधपूर से बुकिंग की गई टिकट वाले यातरी का नाम वो PNR नंबर चार्ट पर दिखाई दे रहा था लेकिन बिलासपूर से जारी टिकट चार्ट में नहीं दिख रहा था इस कारण से चलती ट्रेन में विवाद होता रहा विलासपूर के यातरी के पाज उटिकर था, उसका स्क्रिन सॉट वाला प्रिंट था, इसलिए टिटी यू को उस पर संदे हुआ और भागीरत को घुसावल आर्पीएफ के हवाले कर दिया गया आर्पीएफ 25 जुलाई को भागीरत को लेकर विलासपूर पहुँची और पूरे मामले का खुलासा हुआ और अब साती बड़ी खबर की बात करते हैं और अब आठवी वड़ी खबर की बात करते हैं बाबा साहब को मनाने में जूटा कॉंग्रेसी संगठन रायपूर विधायक ब्रिहस्पत सिंग के मंत्री टीए सीदेव पर लगाये आरूपों के बाद कॉंग्रेस की राजनीती में खलबली मची हुई है विधानसभा में विपक्ष द्वारा मामला उठाने के बाद कॉंग्रेस सरकार के मुख्या से लेकर प्रदेश प्रभारी तक डेमेज कंट्रोल में जूटे रहे प्रदेश प्रभारी ने दिल्ली लोटना रद कर मुख्यमंतरी और मामले से समधित दोनों मंतरी विधायकों से चर्चा कर सोमार को शाम मामला खत्म होने की बात कही थी लेकिन दूसरे दिन विधानसभा में मामला के फिर गर्मा ने और विधायक के F.I.R का ग्रेमंतरी दौरा सदन में उलेख करने से टीए सीदेव नराज होकर सदन से चले गए इसके बाद मामला एक बार फिर गरमा गया इस पूरे प्रक्रण में यहाबात हैरान करने वाली है कि आदिवासी राज्य में एक और आदिवासी विधायक पर हमले और उसकी पीड़ा को नजर अंदाज कर कॉंग्रेस एक कदावर और बड़े नेता के सम्मान की चिंता में डूबी नजर आ रही है सीदेव की नराजगी के बाद सीएम और प्रदेश प्रभारी ने मंत्रियों के साथ सीदेव से चर्चा की सीदेव ने भी इस मामले में गेंद सीएम के पाले में डालते हुए यही कहा कि इस मामले में अब जो कहना है सीएम ही कहेंगे और अब आज की नवी बड़ी खबर की बात करते हैं आई टी आई प्रसिक्षक से बाना लाग की छगी फेस्बूक पर वना ठगी का सिकार फेस्बूक पर विदेशी महिला से दोस्ती करना एक आई टी आई प्रसिक्षक को महगा पड़ गया फेस्बूक पर विदेशी महिला रोज फ्रांसिस से भानु प्रतापपूर के आई टी आई कॉलेज के प्रसिक्षक बसंदपूर का परिचय हुआ दोस्ती के कुछ दिनों बाद इस महिला ने प्रसिक्षक को लंदन में नौकरी का ओफर दिया प्रसिक्षक दौरा लंदन में नौकरी करने से इंकार करने के बाद बिजनेस इन्वेस्टमेंट का लालस देकर लगभग 12 लाख रुपे विभिन ऑनलाइन पेमेंट एप्स के माध्यम से जमा करवाए गया महिला ने आफर को 11 करोर नगद और सोना का जहासा दिया इस चकर में महिला के कहने पर लाख रुपे लंदन के कथित बैंक में जमा करा दिये गया पिडित की शिकायत पर भानुपरताप कुलिस ने अग्यात आरूपी के खिलाप मामला दर्ज कर लिया है तो ये थी 36 गड़ के आज की कुछ महतोपूर्ण खबरे आप देख रहे थे आर जी रमजाजर, मैं हूँ पुकराज सिंग चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और खबरों को जारत ज्यादा शेयर करें नमस्कार